नमस्कार, मैं प्रज्ञा धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। इंडिया का नाम भारत किए जाने पर सरकार को भारी खर्च उठाना पड़ सकता है। आउटलुक इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक नाम बदलने में अनुमानित खर्च चौदह करोड़ रुपए आ सकते हैं। इस आंकड़े की गणना दक्षिण अफ्रीका के वकील डेरेन ओलिवियर के सुझाए फॉर्मूले से की गई है। दरअसल साल 2018 में स्वाजीलैंड का नाम बदलकर इस्वातिनी कर दिया गया था। कहा जा रहा था कि इसका मकसद औपनिवेशिकता से छुटकारा पाना था। उस दौरान ओलिवियर ने देश के नाम बदलने में आने वाले खर्च की गणना के लिए एक विधि तैयार की थी। भारत की अध्यक्षता में हो रही जी बीस समिट पर चीन शायद तिलमिलाया हुआ है। नेपाल में चीनी राजदूत चेनसोंग ने भारत की नीतियों को लेकर टिप्पणी की है। उन्होंने कहा कि नेपाल और दूसरे पड़ोसियों के प्रति भारत की नीतियां अनुकूल नहीं है। उन्होंने आलोचनात्मक टिप्पणी करते हुए कहा कि दुर्भाग्य से आपके पास भारत जैसे पड़ोसी हैं, लेकिन ये भी सौभाग्य है कि भारत जैसा पड़ोसी है, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा बाजार है, इसमें बहुत सारी संभावनाएं हैं। भारत की नीतियां नेपाल और बाकी पड़ोसियों के लिए अनुकूल नहीं है और इसे ही हम नीतिगत बाधाएं कहते हैं। चीन का भविष्य उज्जवल है और हम चाहते हैं कि इसका फायदा सभी विकासशील देशों को मिले, खासकर हमारे नेपाली दोस्तों को। आज 6 सितंबर दिन बुधवार को दुर्लभ जयंती योग में जन्माष्टमी मनाई जा रही है। आज लोग व्रत रखकर भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल जी की पूजा करते हैं। इस साल जन्माष्टमी पर दुर्लभ जयंती योग, रवि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग बना है। विष्णु पुराण के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि, रोहिणी नक्षत्र दिन बुधवार, वृष राशि के चंद्रमा और समय अर्धरात्रि में हुआ था। इस साल भी द्वापर युग में भगवान श्री कृष्ण के जन्म समय पर बने योगों का निर्माण हुआ है। ऐसा योग बड़ा ही दुर्लभ है और यह काफी सालों में एक बार ही बनता है। विपक्ष ने अपने गठबंधन का नाम Indian National Development Inclusive Alliance यानी इंडिया रखा है। जब से ये नाम रखा गया है तभी से भारत और इंडिया को लेकर बहस छिड़ गई है। मंगलवार को जी बीस के दावतनामे पर भी द प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा नजर आया, जिससे विपक्ष सरकार पर हमला हो गया। इन तमाम राजनीतिक बहसों के बीच सदी के महानायक अमिताभ बच्चन का एक ट्वीट आया, जिसकी हर तरफ चर्चा हो रही है। अमिताभ बच्चन ने अपने इस ट्वीट में भारत माता की जय लिखा है। प्रेसिडेंट ऑफ भारत के नाम पर जी बीस रात्रि भोज का निमंत्रण भेजे जाने पर कांग्रेस नेता शशि थरूर ने मंगलवार को कहा कि इंडिया को भारत कहने में कोई संवैधानिक आपत्ति नहीं है, लेकिन उन्हें उम्मीद है कि सरकार इतनी मूर्ख नहीं होगी कि इंडिया को पूरी तरह से त्याग दे, जिसकी बड़ी ब्रांड वैल्यू है। कांग्रेस सांसद ने यह भी दावा किया कि पाकिस्तान के संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना थे, जिन्होंने इंडिया नाम पर आपत्ति जताई थी, क्योंकि इसका तात्पर्य यह था कि हमारा देश ब्रिटिश राज का उत्तराधिकारी राष्ट्र था और पाकिस्तान एक अलग राष्ट्र था। इंडियन रेलवे दुनिया की सबसे बड़ी ट्रांसपोर्ट सर्विस में से एक है। हर दिन रेलवे से करोड़ों लोग सफर करते हैं। वहीं इसके बावजूद कई बार टिकट मिलने में देरी होने की वजह से यात्रियों की ट्रेन भी छूट जाती है। कई बार उन्हें बिना टिकट के यात्रा करना पड़ता है। ऐसे में अब आपको जनरल टिकट खरीदने के लिए लाइन में लगना नहीं पड़ेगा, ऑनलाइन भी टिकट निकाल सकते हैं। अनरिजर्व टिकट बुक करने के लिए आपको अपने मोबाइल में रेलवे की यूटीएस ऑन मोबाइल ऐप को डाउनलोड करना होगा और फिर इसकी मदद से आप कुछ मिनट में टिकट बुक कर लेंगे।
देश का नाम भारत होना चाहिए या इंडिया, इसको लेकर बहसों, तर्कों और प्रतीकों की राजनीति का सिलसिला जारी है। इस बीच केंद्रीय कैबिनेट मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि नाम बदलने की बात कोरी अफवाह है। संसद के विशेष सत्र में ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। मैं भारत सरकार में मंत्री हूं और जी बीस के लोगों में इंडिया और भारत दोनों लिखा हुआ है, तो फिर बेवजह की अफवाह क्यों फैलाई जा रही है? ऐसी अफवाह कौन फैला रहा है? आखिर भारत शब्द से किसी को क्या दिक्कत हो सकती है? विश्व स्वास्थ्य संगठन ने एक नकली दवा डेफेटेलिया के खिलाफ अलर्ट जारी किया है। इसके नकली बैच का पता चलने के बाद WHO ने भारत और तुर्की में अलर्ट जारी किया क्योंकि ये दवाएं यहां बिक रही। WHO के अलर्ट के अनुसार नकली उत्पाद भारत में अप्रैल 2023 में और दो महीने बाद जुलाई में तुर्की में पाया गया है। WHO ने कहा है कि नकली दवा की आपूर्ति विनियमित और अधिकृत चैनलों के बाहर की गई थी। जी बीस देशों की बैठक से पहले भारत के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। भारत ने अमेरिका और चीन को पीछे छोड़ते हुए नंबर वन की पोजीशन हासिल कर ली है। दरअसल ग्लोबल शेयर मार्केट में भारत ने अपनी बादशाहत को कायम कर रखा है। उसने अमेरिका और चीन के शेयर बाजारों को पछाड़ दिया है। व्यवसाय देने के मामले में भारत का शेयर बाजार नंबर एक के पायदान पर पहुंच चुका है। दुनिया के बड़े बाजारों में शुमार इंडियन स्टॉक मार्केट ने निवेशकों को बीते दस सालों में करीब ग्यारह फीसदी का रिटर्न दिलाया है। वहीं चीन और अमेरिका के बाजारों का रिटर्न भारत के मुकाबले काफी कम रहा है। जी बीस के लिए रात्रि भोज निमंत्रण पर प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखे जाने के बाद छिड़े इंडिया या भारत नाम विवाद पर आम आदमी पार्टी के नेता और निलंबित राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने भी प्रतिक्रिया दी है। राघव चड्ढा ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया, हम अगली बैठक में अपने गठबंधन का नाम बदलकर भारत करने पर विचार कर सकते हैं। इस बीच बीजेपी को अब देश के लिए कोई नया नाम सोचना शुरू कर देना चाहिए। देश में भारत नाम को लेकर बहस छिड़ी हुई है। देश का आधिकारिक नाम बदला जाएगा या नहीं, ये अभी पूरी तरह से साफ नहीं है, लेकिन अब जी बीस इवेंट से जुड़े नए पहचान पत्र सामने आए हैं। इन पर अब इंडियन ऑफिशियल की जगह भारत ऑफिशियल यानी भारत के अधिकारी लिखा है। इतना ही नहीं, आसियान समिट से जुड़े फंक्शन नोट्स पर नरेंद्र मोदी के साथ भारत के प्रधानमंत्री लिखा है। इससे पहले एक ऐसे फंक्शन नोट्स पर इंडिया के पीएम लिखा होता था। रेल बोर्ड ने अपने सभी जोन को निर्देश दिया कि वे अपने ड्राइवरों और गार्डों की जीवन शैली से जुड़ी बीमारियों, ड्यूटी के दौरान उनके द्वारा ली गई दवाओं और सुरक्षित ट्रेन परिचालन पर उनके प्रभाव का विवरण उपलब्ध कराए। इसने कहा कि बोर्ड दवाओं के इस्तेमाल और रनिंग स्टाफ पर इसके प्रभाव से संबंधित मुद्दों की जांच कर रहा है। इकतीस अगस्त को मेट्रो रेल सहित सभी रेल जोन के महाप्रबंधकों को लिखे गए एक पत्र में कहा गया है कि बोर्ड दवाओं के इस्तेमाल और रनिंग स्टाफ पर ई के प्रभाव से जुड़े मुद्दों की जाँच कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने न्यूज 18 ग्रुप की वेबसाइट मनी कंट्रोल को दिए इंटरव्यू के दौरान पर्यावरण के मुद्दे पर भारत का पक्ष रखा। दुनिया भर के देशों में पर्यावरण सुरक्षित रखने को लेकर उस स्तर पर काम नहीं हुआ जैसी उम्मीद की गई थी। इसे लेकर पूछे गए सवाल पर पीएम मोदी ने कहा कि बावजूद इसके कि समस्या को कम करने के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए हैं, लेकिन हम ग्रह की मदद के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं, बशर्ते दुनिया अपने गरीब लोगों की देखभाल में उनकी मदद करने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो। संसद के विशेष सत्र से ठीक पहले गृह मंत्री अमित शाह बिहार आ रहे हैं। 16 सितंबर को एक दिवसीय प्रवास पर बिहार आ रहे हैं। अमित शाह दरभंगा प्रमंडल के झंझारपुर में आयोजित एक कार्यक्रम में शामिल होंगे। गृह मंत्री वहां एक आमसभा को संबोधित करेंगे। मुंबई में विपक्षी गठबंधन इंडिया की तीसरी बैठक के बाद एक बार फिर शाह का आगमन बिहार की धरती पर हो रहा है। शाह के बिहार दौरे को लेकर जहाँ बीजेपी के नेता और कार्यकर्ता तैयारियों में जुट गए हैं, तो वहीं विपक्षी खेमा शाह के आगमन को लेकर हमलावर हो गया है।
श्रीलंका में बारिश से प्रभावित हो रहे एशिया कप को लेकर आयोजकों की आलोचना हर तरफ हो रही है। ऐसे में टूर्नामेंट के आगामी मैचों को कहीं और शिफ्ट किए जाने की मांग भी उठी थी। इन सभी के बीच श्रीलंका के महान क्रिकेटर सनत जयसूर्या ने पल्ली केले क्रिकेट ग्राउंड और आयोजकों का बचाव किया है। सनत जयसूर्या ने कहा कि पल्ली केले में पिछले कुछ दिनों से जो बारिश हो रही है वह सामान्य नहीं है। आमतौर पर पल्ली केले में ऐसी बारिश देखने को नहीं मिलती। जयसूर्या ने पीटीआई से बात करते हुए कहा कि पल्ली केले में जब वह भी क्रिकेट खेला करते थे तो ऐसी बारिश कभी नहीं देखी। जी बीस डिनर के निमंत्रण में राष्ट्रपति को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखने को लेकर कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि ये लोग डरे हुए हैं। अरब देश और ईरानिया लोग हिंदू कहते थे, इनकी जबान पर हिंदूस नहीं आता था। हिंदूस का मतलब सिंधु नदी के पास के इलाके को हिंदुस्तान कहा जाता था। इतिहास को गौर से देखेंगे तो हिंदू नाम विदेशी देशों ने दिया है। रिपब्लिक ऑफ भारत कहने की क्या जरूरत है? ये नाम तो अंग्रेजी भाषा है, आधा अंग्रेजी और आधा भारतीय बोलने पर इन्हें क्यों लगता है कि अच्छा हो गया? मुझे लगता है कि पीएम मोदी इंडिया नाम से डरे हुए हैं। इंडिया बनाम भारत के ताजा विवाद पर सुप्रीम कोर्ट का रुख देश के दोनों नामों को समान स्वीकृति देने पर है। सर्वोच्च अदालत में एक जनहित याचिका को खारिज कर अपने फैसले में कहा था कि देश का नाम भारत या इंडिया बुलाने पर देश के सभी नागरिक स्वतंत्र हैं। तत्कालीन प्रधान न्यायाधीश टी एस ठाकुर और जस्टिस यू यू ललित की खंडपीठ ने महाराष्ट्र के निरंजन भटवाल की जनहित याचिका को खारिज करते हुए पूछा था कि भारत या इंडिया, अगर आप भारत बुलाना चाहते हैं तो अवश्य बुलाइए। भगवान शिव के नटराज रूप की 22 फीट ऊंची प्रतिमा जी बीस शिखर सम्मेलन के लिए बनाए गए भारत मंडप में लगाई जा चुकी है। प्रतिमा के लिए 6 फीट ऊंचा चबूतरा भी बनाया गया है। ऐसे में कुल मिलाकर ऊंचाई 28 फीट हो गई है। यह प्रतिमा तमिलनाडु के स्वामी मलाई जिले के कलाकारों ने बनाई है। दिल्ली दिल्ली के प्रगति मैदान में अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों के लिए बनाए गए भारत मंडप में नटराज भी शोभित हो चुके हैं। भारत चंद्रयान तीन अपने टारगेट से भी ज्यादा अच्छा काम कर रहा है। रोजाना इसरो चंद्रयान तीन से जुड़े अपडेट देता रहता है। इस बीच इसरो ने एक चांद की तस्वीर शेयर की है। इस तस्वीर में चंद्रयान तीन का विक्रम लैंडर पैर जमाए खड़ा दिख रहा है। बता दें कि विक्रम लैंडर ने हाल ही में एक बार फिर से सॉफ्ट लैंडिंग की थी। वो इसरो की कमांड देने पर करीब चालीस सेंटीमीटर ऊपर उछला था। अब इसरो ने जो तस्वीर शेयर की है उसमें विक्रम लैंडर के साथ साथ चांद की जमीन पर लाल, हरे और नीले रंग का कुछ दिखाई दे रहा है। इसरो के अनुसार ये तस्वीर कई फोटोज को जोड़कर तैयार की गई है। इसे एनगाल्फिव स्टीरियो या मल्टी व्यू इमेज कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को छात्र कार्यकर्ता उमर खालिद की जमानत याचिका पर सुनवाई स्थगित कर दी। खालिद को 2020 के दिल्ली दंगों के पीछे कथित बड़ी साजिश के मामले में गैर कानूनी गतिविधियां गतिविधियां अधिनियम के तहत गिरफ्तार किया गया था। मामले की सुनवाई कर रही न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी और न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता की पीठ से मामले के स्थगन की मांग की गई। वजह बताई गई कि खालिद के वकील वरिष्ठ एडवोकेट कपिल सिब्बल भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली संविधान पीठ के समक्ष अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को निरस्त करने के खिलाफ याचिकाओं पर बहस करने में व्यस्त हैं। वरिष्ठ कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने मणिपुर में इम्फाल घाटी के सभी पांच जिलों में कर्फ्यू लगाए जाने के बाद बुधवार को सरकार की आलोचना करते हुए एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि नई दिल्ली में जी बीस हो रहा है, जबकि इम्फाल घाटी के सभी पांच जिलों में अगले पांच दिन पूर्ण कर्फ्यू रहेगा। हिंसा का दौर चार महीने बाद भी जारी है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन सरकार के लिए मणिपुर में स्थिति सामान्य है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जी बीस शिखर सम्मेलन को लेकर बुधवार को मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाई है। बताया जा रहा है कि इस बैठक में भारत में होने वाले जी बीस शिखर सम्मेलन को लेकर एक प्रेजेंटेशन दिया जाएगा, जिसके जरिए सरकार के सभी मंत्रियों को इस सम्मेलन से जुड़ी और भारत की अध्यक्षता को लेकर तमाम जानकारी दी जाएगी। मंत्रिपरिषद की बैठक में विदेश मंत्रालय द्वारा यह प्रेजेंटेशन दिया जाएगा। मंत्रिपरिषद में कैबिनेट मंत्रियों के अलावा राज्य मंत्री भी शामिल होते हैं। भारतीय वायुसेना इक्कीस सितंबर को जम्मू हवाई क्षेत्र में एयर शो करने जा रही है। जम्मू में होने वाला आज यह एयर शो अपनी तरह का खास एयर शो होगा। वायुसेना के अधिकारियों का कहना है कि इस एयर शो का आयोजन भारतीय वायुसेना व स्थानीय प्रशासन के सहयोग से किया जा रहा है। इस एयर शो में लड़ाकू जेट और हेलीकॉप्टर सहित विभिन्न प्रकार के विमान शामिल होंगे। इस एयर शो में दर्शकों के लिए जिला प्रशासन की ओर से विशेष व्यवस्था की जाएगी। यहाँ इस एयर शो में स्काई डाइविंग एक अतिरिक्त आकर्षण होगा। केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण की प्रधान पीठ ने आर्यन खान ड्रग्स मामले से जुड़े एनसीबी मुंबई जोन के पूर्व निदेशक समीर वानखेड़े के आवेदन पर उनके पक्ष में फैसला दिया है, जिनके खिलाफ छापेमारी जांच के संचालन के संबंध में कुछ आरोप लगाए गए थे। इस मामले में वानखेड़े ने 16 जून 2022 की एक रिपोर्ट को रद्द करने की मांग करते हुए एक आवेदन दायर किया था। यह report narcotics control bureau Delhi के उप महानिदेशक ज्ञानेश्वर सिंह के नेतृत्व में विशेष जांच दल द्वारा तैयार की गई थी, जो मामले में प्रतिवादी संख्या चार है। भारत और इंडिया विवाद के बीच भारतीय नौसेना से बड़ी खबर आ रही है। भारतीय नौसेना बहुत जल्द ही भारतीय पोशाक को अधिकारी मेस में स्वीकार कर सकती है। इस पोशाक को कई मौके पर प्रदर्शित भी किया जा चुका है। भारतीय नौसेना के कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में भी इसे लेकर चर्चा हो सकती है। भारतीय नौसेना की तीन दिवसीय बैठक बुधवार को संपन्न हो गई है। अभी तक अधिकारी मेंस या फिर विशेष समारोह में फॉर्मल ड्रेस के तौर पर पश्चिमी ड्रेस पहनने की इजाजत है, लेकिन जल्द ही भारतीय पोशाक को भी पहनने की इजाजत मिल सकती है। इसमें भारत के राष्ट्रीय पोशाक पहनने की अनुमति होगी। गुजरात के सूरत शहर में एक वेबसाइट का उपयोग करके आधार और पैन कार्ड के साथ साथ मतदाता पहचान पत्र जैसे जाली दस्तावेज बनाने के आरोप में दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एनडीटीवी की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने कहा है कि आरोपियों ने आधार और पैन कार्ड जैसे लगभग दो लाख जाली पहचान दस्तावेज बनाए और उन्होंने प्रत्येक को पंद्रह से दो सौ रुपए में बेच दिया। उन्होंने कहा कि आरोपी सरकारी डेटाबेस तक पहुंच रहा था, जो अवैध प्राधिकार का मामला है और एक गंभीर मुद्दा है। उत्तराखंड के वन्य कर्मियों ने पतंजलि आयुर्वेद और नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की संयुक्त टीम को उत्तरकाशी जिले के आरक्षित वन क्षेत्र में लगभग 100 किलोग्राम वजन की प्रतिमा स्थापित करने से रोक दिया है। इंडियन एक्सप्रेस के अनुसार उत्तरकाशी के जिला वन अधिकारी डीपी बलूनी के अनुसार पर्वतारोहण दल धन्वंतरी की ग्रेनाइट प्रतिमा को अपने साथ वापस लाने पर सहमत हो गया है। इससे पहले एक मीडिया कॉन्फ्रेंस में पतंजलि के चेयरमैन आचार्य बालकृष्ण ने कहा था कि वे ऐसी दो मूर्तियां में से एक को हिमालय में स्थापित करना चाहते हैं। जयपुर स्थित धातु की वस्तुओं का निर्माण करने वाली एक कंपनी ने कहा है कि यहां जी बीस शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाले राष्ट्राध्यक्षों और विश्व के अन्य नेताओं को भारत की सांस्कृतिक विरासत से प्रेरित कलाकृतियों वाले चांदी के विशेष बर्तनों में भोजन परोसा जाएगा। आइरिस जयपुर ने मंगलवार को नई दिल्ली में अपने कुछ चांदी के बर्तनों का पूर्वावलोकन आयोजित किया और कहा कि उसे विभिन्न आलीशान होटलों ने ऑर्डर पर बने टेबलवेयर और चांदी के बर्तनों की आपूर्ति को कहा है।
मोदी सरकार द्वारा बुलाया गया संसद का विशेष सत्र नए और पुराने दोनों संसद भवन में आयोजित किया जाएगा। अठारह सितंबर को सत्र की शुरुआत पुराने संसद भवन में होगी, लेकिन उन्नीस सितंबर को गणेश चतुर्थी के मौके पर इसे नए संसद में शिफ्ट किया जाएगा। सरकार ने अठारह से बाईस सितंबर तक के लिए संसद का विशेष सत्र बुलाया है। माना जा रहा है कि संसद को आगे का सारा काम अब नई बिल्डिंग में ही होगा, यानी शीतकालीन सत्र का आयोजन भी नई बिल्डिंग में होगा। यूजीसी नेट जून परीक्षा पास करने वाले कैंडिडेट्स के लिए लेटेस्ट अपडेट है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने यूजीसी नेट जून परीक्षा के सर्टिफिकेट और जेआरएफ अवार्ड लेटर जारी कर दिए हैं। वे कैंडिडेट्स जिन्होंने परीक्षा पास कर ली है, वे आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए official website U G C net dot N T A dot N I C dot in पर जाकर यहाँ से कैंडिडेट्स बताए गए स्टेप्स फॉलो करके university grants commission national eligibility test दो हज़ार तेईस का सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है धनंजय कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, जितेंद्र ठाकुर, अनवर करीम खान। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारत और इंडिया नाम पर हो रहे विवाद पर आपका क्या कहना है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।